नमस्कार, आदर्श शिक्षण संस्थान की ऑनलाइन क्लासेस में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। आज हम कक्षा छः विषय विज्ञान के पाठ चार वस्तुओं के समूह बनाना पढ़ेंगे और वस्तुओं के समूह किस प्रकार से बनाए जाते हैं उसके बारे में जानेंगे। हमने पिछले दो अध्याय, दूसरा और तीसरा अध्याय पढ़ा। उसमें हमने कई प्रकार के भोजन सामग्री व वस्त्रों के बारे में पढ़ा और हमने पाया कि हमारे भोजन और वस्त्रों दोनों में ही बहुत सी विविधताएँ पाई जाती है। हर स्थान पर इसी प्रकार की विविधता वाली अनेक वस्तुएँ होती है। हम अपने चारों ओर कुर्सियाँ, बैलगाड़ी, साइकिलें, खाना पकाने के बर्तन, पुस्तकें, वस्त्र, खिलौने, जल, पत्थर तथा अन्य बहुत सी वस्तुएँ देखते हैं। इन सभी वस्तुओं की आकृतियाँ, रंग तथा गुण भिन्न भिन्न होते हैं। कुछ जो है हमारे औज़ार के रूप में काम आते हैं, कुछ वाहन के रूप में, कुछ खाना बनाने में और कुछ हमारे बैठने के काम आते हैं। इसी प्रकार वस्तुओं में कई प्रकार की विभिन्नताएँ पाई जाती है। अब यदि हम सिर्फ़ गोल आकृति की वस्तुओं को पहचाने तो हमारी इस सूची में विभिन्न प्रकार की वस्तुएँ आएँगी, जैसे गेंद, रबड़ की गेंद, फुटबॉल, कंचे सम्मिलित हो सकते हैं। यदि हम अपनी सूची में लगभग गोल वस्तुओं को, यानी सभी की सभी गोल वस्तुओं को सम्मिलित करें तो इसमें सेब, संतरे, घड़े जैसी वस्तुएँ को भी रखा जा सकता है। मान लीजिए हम ऐसी वस्तुओं पर ध्यान दे रहे हैं जिन्हें खाया जा सकता है, तब हम इस सूची में उन सभी वस्तुओं को सम्मिलित कर सकते हैं जिन्हें हमने पाठ एक में भोजन वाले पाठ में पढ़ा था। हम प्लास्टिक की बनी वस्तुओं का एक समूह बनाना चाहते हैं। पहले तो हमने आकार के आधार पर यानी सिर्फ़ गोल वस्तुओं का ही क्या किया, समूह बनाया। अब हम प्लास्टिक की बनी वस्तुओं का एक समूह बनाएँगे तो उसमें हमें कौन-कौन से नाम आएँगे देखिए, बाल्टियाँ, लंच बॉक्स, खिलौने, जल पात्र, पाइप तथा इसी प्रकार की बहुत सी वस्तुएँ इस समूह में स्थान मिल सकता है। अतः वस्तुओं के समूह बनाने के बहुत से ढंग हो सकते हैं। उदाहरण के में हमने वस्तुओं को समूह में उनकी आकृति के आधार पर तथा जिस पदार्थ से वे बने हैं के आधार पर बांटा। यानी हम वस्तुओं के जो समूह है कई प्रकार से बना सकते हैं, उनकी आकृति के आधार पर भी बना सकते हैं, उनके उपयोग के आधार पर भी बना सकते हैं और उनके पदार्थ की प्रकृति के आधार पर भी बना सकते हैं।
हमारे चारों ओर की वस्तुएँ एक अथवा एक से अधिक पदार्थों से बनी होती है। ये पदार्थ कांच के हो सकते हैं, धातु, प्लास्टिक, लकड़ी, रुई, कागज़, पंख आदि मृदा हो सकते हैं। क्या आप पदार्थों के और अधिक उदाहरणों के विषय में विचार कर सकते हैं? तो इसके अलावा भी हमारे और चारों ओर अनेक प्रकार की वस्तुएँ होती है जो अनेक प्रकार के पदार्थों से बनी होती है। क्रियाकलाप एक। अब हम अपने चारों ओर से जितनी संभव हो सके उतनी वस्तुएँ एकत्रित करते हैं। हम में से प्रत्येक अपने घर से प्रतिदिन उपयोग होने वाली एक वस्तु ला सकता है अथवा कुछ वस्तुएँ कक्षा के कमरे से अथवा विद्यालय के बाहर से एकत्रित कर सकता है। हमारे इस संग्रह में हमारे पास क्या क्या होगा? देखो, चौक होगी, पेंसिल होगा, नोटबुक होगी, रबड़ होगा, डस्टर होगा, हथौड़ा, कील, साबुन, पहिए का आरा, बैट, माचिस की डब्बी, नमक एवं आलू। हम वस्तुओं की एक ऐसी सूची भी बना सकते हैं जिनके बारे में हम केवल सोच ही सकते हैं। ये जो हमने पहले चीज़ें ली, बैट, माचिस की डब्बी, नमक, आलू, ये तो क्या कर सकते हैं, हम अपने घर से अपनी कक्षा में ला सकते हैं। लेकिन जो चीज़ें हम कक्षा में नहीं ला सकते, जैसे कि ट्रैक्टर है, ट्रक है, ट्रेन है, जहाज़ है, एरोप्लेन है, वृक्ष है, दीवारें हैं, दरवाजे हैं, तो उनके बारे में हम सिर्फ क्या कर सकते हैं, सोच सकते हैं। उनको कक्षा के कमरे में नहीं ला सकते हैं। इस संग्रह से उन सभी वस्तुओं को पृथक कीजिए जो कागज की तथा लकड़ी की बनी है। अब हम जो कक्षा में चीजें लाए हैं जैसे चौक, पेन, कागज, डस्टर, अब इन सबको हमें क्या करना है, अलग करना है कि कौन सी वस्तु कागज की बनी हुई है और कौन सी वस्तु लकड़ी की। तो हमारे पास दो समूह बन जाएँगे, एक वे वस्तुएँ जो कागज की बनी है और एक वे वस्तुएँ जो कि लकड़ी की बनी हैं। तो इसी प्रकार हम खाना पकाने में उपयोग होने वाली वस्तु को भी क्या कर सकते हैं, पृथक कर सकते हैं कि हमारे घर में जो खाना पकाने के जो बर्तन हैं कौन से कांच के बने हुए हैं, कौन से लकड़ी के हैं, कौन से स्टील के हैं या फिर कौन से जो है प्लास्टिक के हैं, उनको भी हम अलग कर सकते हैं। या उनके उपयोग के आधार पर भाई ये सो सब्जी बनाने के काम आता है, ये सब्जी रखने के काम आता है, इनके उपयोग के आधार पर भी उनको अलग किया जा सकता है। अब देखिए आपके ये जो सारणी है कि वस्तुएँ तथा पदार्थ जिनसे ये बनी हैं। वस्तुएँ यानी वस्तुओं का नाम लिखना है, जैसे प्लेट है, कंघा है, आपकी बेंच है, कुर्सी है, टेबल है, कुछ भी, इनके नाम लिखना है। फिर वो किससे बनी हुई है उसके बारे में लिखना है। जैसे प्लेट, प्लेट अब किस किस की बनी होती है, इस्पात यानी स्टील से, कांच से भी बनी हो सकती है, प्लास्टिक से भी बनी होती है और थर्माकोल से भी बनी हुई आती है, कागज़ की भी बनी हुई आती है। तो अलग अलग प्रकार की जो है ये थाली बनी हुई होती है। ऐसे ही पेन है, वो प्लास्टिक का भी होता है, धातु से भी बना हुआ होता है और कुछ पेन जो फैंसी होते हैं वो लकड़ी के भी बने होते हैं। ऐसे ही अलमारी का लिख सकते हैं, चकले के लिख सकते हैं, कुर्सी का लिख सकते हैं। अतः आपको ये सारणी पूरी करनी है।
यह जानना चाहता है कि क्या हमने यह पता लगाया है कि कुछ पदार्थों का उपयोग एक से अधिक प्रकार की वस्तुओं को बनाने में किया जाता है। यानी जो कुछ पदार्थ है, उसका उपयोग एक से अधिक वस्तु बनाने में होता है। जैसे कि लकड़ी है, अगर लकड़ी ले ली वो पदार्थ है। अब लकड़ी से क्या क्या बन सकता है बच्चों, मन में सोचो। हम्म क्या दिमाग में आया आपके? बैट बनेगा, अलमारी बनेगी, दरवाजे बनेंगे, खिलौने बनेंगे, है ना? आपकी कुर्सी बनेगी, मेज बनेगी, ये सारी चीज़ें किससे बनेगी? लकड़ी से बनेगी, है ना? ऐसे ही उसी प्रकार से प्लास्टिक है तो उससे भी कौन कौन सी वस्तुएँ बनेगी आप सोच सकते हैं। तो एक ही पदार्थ से विभिन्न प्रकार की जो वस्तुएँ बनाई जा सकती है। अब यहाँ पर जो सारणी है वो हम देखेंगे कि समान पदार्थ से बनी विभिन्न प्रकार की वस्तुएँ। तो जो पदार्थ है, जैसे कि पदार्थ तो एक ही है, लेकिन उनसे अलग अलग प्रकार की वस्तुएँ बन रही है। जैसे लकड़ी लकड़ी से क्या बनेगा? कुर्सी, मेज, हल, बैलगाड़ी और इसके पहिए। और इसके अलावा भी बहुत सारे खिलौने भी बनते हैं, लकड़ी की टेबल भी बनती है, लकड़ी की जो है बैट भी बनता है और भी अन्य चीज़ें बनती है। फिर कागज़ है तो कागज़ से पुस्तकें बनेगी, नोटबुक बनेंगे, समाचार पत्र बनेंगे, खिलौने बनेंगे, कैलेंडर बनेंगे, ठीक है। फिर चमड़ा है तो चमड़े से बच्चों जूते बनेंगे, पर्स बनेंगे, बैग बनेंगे और कपड़े बनते हैं। प्लास्टिक है, आप लिखना कि प्लास्टिक से कौन कौन सी चीज़ें बनती है, आप अपने घर में देखना और यहाँ पर उसके नाम लिखना। रुई से क्या क्या बनेगा, कपड़े बनेंगे, रुई से खिलौने बनेंगे, रुई से जो है आपके पर्स वगैरह जो है वो बनते हैं, है ना। और भी जो सजावटी सामग्री है वो रुई के द्वारा बनती है। तो इस तरह से बहुत सारे पदार्थ आप इसमें और जोड़ सकते हैं, जैसे कांच है, धातु है, स्टील है, सबको जोड़कर उससे बने हुए वस्तुओं के नाम आपको लिखने हैं। अब हमने सीखा कि वस्तु एक ही पदार्थ से बनी होती है, तो ऐसा भी होता है कि एक ही वस्तु कई पदार्थ की बनी होती है, है ना। वस्तु जो है, जैसे हमने देखा कि भाई जो प्लेट है वो किस किस की बनी हुई है, इस्पात की बनी हुई है, कांच की बनी हुई है, प्लास्टिक की बनी हुई है। और जो पदार्थ वस्तु कई पदार्थों से बनी हो सकती है, एक ही वस्तु कई पदार्थों से भी बनी हो सकती है और एक ही पदार्थ से कई वस्तु बनी हो सकती है। और फिर एक ही पदार्थ के उपयोग से कई वस्तुएँ बनाई जा सकती है। जैसे हमने देखा कि लकड़ी से क्या बनाया जा सकता, क्या क्या बनाया जा सकता है, प्लास्टिक से क्या क्या बनाया जा सकता है। यह कैसे निश्चित किया जाता है कि किसी भी दी गई वस्तु को बनाने के लिए कौन सा पदार्थ उपयोग किया जाना चाहिए? ऐसा लगता है कि अभी हमें विभिन्न पदार्थों के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करने की आवश्यकता है। यानी वे कौन से गुण हैं जो कि पदार्थ को उसकी सामग्री उससे क्या बनानी है, उसके लिए चयन करने में उसका सहयोग करती है या हमारी सहायता करती है कि भाई इस गुण है इसमें, इस पदार्थ में ये गुण है, इसलिए हमको इससे यह सामग्री बनानी चाहिए। तो इन सब गुणों के बारे में पदार्थ के वे गुण जिनसे उनका उपयोग किया जाता है, उसके उपयोग की महत्वपूर्ण ये जो जानकारी है, उसके बारे में हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।